आज मैं आपको लेकर चाह रहा हूँ जैपुर के पहले वेक्स मुजियम में जिसे नहरगड वेक्स मुजियम भी कहा जाता है दोस्तो ये पहला वेक्स मुजियम होगा दुनिया का जिसे एक 300 साल पुरानी हेरिटेज साइट पर बनाया गया है नहरगड जिसे नहरगड हम इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी शेप नहर यानि की शेर के समान है और एक और एक्स्प्लेनेशन ये है कि पहाड़ी इलाका होने के वज़े से यहाँ पर शेर बहुत ज़्यादा हुआ करते थे एक समाने में गाइज अगर आप नेचर लवर है तो नहरगड आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए आप यहाँ पर बाइक से आ सकते हैं अगर आप फैमिली के साथ ट्रेवल कर रहे हैं तो आप फूर विलर से भी आ सकते हैं नहरगड के संराइस और संसेट पॉइंट्स वन अफ और यहाँ पर बहुत सारी परसनेलटी तीस से जादा आपको लाइफ लाइक स्टैचूज मिलेंगे जो एक डाइवर्सिफाइड केटिगरी से बिलॉंग करते हैं जैसे बॉलिवूड है पॉलिटेक्स है स्पोर्ट्स फ्रीडम फाइटर्स आपको यहाँ पर दिखेंगे आपको यहाँ पर सचिन तेंदूर्कर से लेकर अमिताब बच्चन और महात्मा गांदी से लेकर दिपी का पाधुकोन तक के स्टैचूज मिलेंगे वैस वैक्स मुजियम में फोन, शूज और खाने पिने का कोई भी समान अलाउड नहीं है यहाँ पर जो मैनेजमेंट है व इंका काफी जादा ख्याल रखना पड़ता है क्योंकि वैक्स टैचू काफी जादा सैंसिटेव होते हैं उनमें डस्ट हो गए और हैर पार्टिकल होगya है उनसे काफी जादा एफक्ट पड़ता है Friends Vax Museum का एक और attractive section है शीश महल, Palace of Mirror भी कहते हैं इसे जहां पर लगबग 2.5 million glasses के pieces को यूज करके एक अलग ही miraj kind of experience create किया गया है Friends Vax Museum और शीश महल से जैसे ही आप exit लेते हैं तो एक section है जहां पर राजस्थान के folk artist आपको singing और puppet shows की presentation देते हुए दिखेंगे वो एक one of a kind experience है आप लोगों को बिलकुल भी miss नहीं करना चाहिए तो guys ये था हमारा छोटा सा vlog Vax Museum और शीश महल का अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करें वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like करें जल्दी मिलते हैं नए व्लॉप में तब तक के लिए goodbye, take care, bye bye